नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney failure treatment में, जहां हम आपको kidney से जुड़ी जरूरी जानकारी देते हैं। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके शरीर में uric acid बढ़ जाए तो आपको अपने आहार में किन चीजों को शामिल करना चाहिए। तो इसको जानने के लिए हमारी वीडियो में अंत तक बने रहें, क्योंकि ये जानकारी आपके लिए बहुत खास है। और आप हमारे इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों के साथ शेयर जरूर करें, ताकि जिन्हें kidney से जुड़ी कोई भी दिक्कत हो तो आपकी हेल्प से उन्हें भी राहत मिले। शरीर में uric acid का बढ़ना आपके शरीर में बहुत सारी तकलीफों को दावत दे। इसके बढ़ने पर आपको शरीर में काफी सारी परेशानियां होने लगती हैं। जब आपके शरीर में uric acid बढ़ता है तो इससे आपको kidney से जुड़ी परेशानी तो होती ही है, साथ ही आपको हाथों पैरों में चुभन, मांसपेशियों में सूजन, टखने, कमर, गर्दन, घुटने और अन्य जोड़ों में दर्द होने की समस्या भी हो जाती है। अगर आपको भी बढ़ते uric acid की वजह से दिक्कतें हो रही हैं तो इसको कंट्रोल करने की जरूरत है। इसके लिए आप सही आहार का चुनाव करें। बेहतर परामर्श के लिए आप अपनी समस्या हमें डिस्क्रिप्शन एरिया में दिए गए google form की मदद से बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय। Uric acid एक ऐसा केमिकल है जो शरीर में तब बनता है जब ये प्यूरिन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ता है, और शरीर में जब इसका स्तर बढ़ने लगता है तो आपको body में कई तरह की दिक्कत होने लगती है, जिसमें गठिया, शुगर, हार्ट, kidney की बीमारियां शामिल हैं। आपके शरीर में uric acid बढ़ गया है इसका पता तब चलता है जब आपके शरीर में कुछ लक्षण नजर आते हैं, लेकिन कितनी मात्रा में बढ़ गया है इसका पता ब्लड टेस्ट के जरिए लगाया जा सकता है। और अगर आप अपने बढ़ते uric acid को नजरअंदाज करते हैं तो इसका सीधा असर आपकी kidney फंक्शन पर पड़ता है, क्योंकि ऐसे में kidney ब्लड से इसे फिल्टर नहीं कर पाती, जिसके चलते ब्लड में uric acid का लेवल बढ़ने लगता है और एक निश्चित समय में आकर आपकी kidney फेल हो जाती है। अपने शरीर में uric acid को kam karne ke लिए आहार में क्या लें ये जानने से पहले इस बात को जानना जरूरी है कि आपको शरीर में कौन से संकेत हैं जो बढ़ते uric acid की आपको जानकारी देते हैं। तो चलिए पहले इस बात को ही जान लेते हैं कि आपको कैसे इस बात की जानकारी हो कि आपके शरीर में uric acid बढ़ गया है। जब आपके शरीर में uric acid बढ़ता है तब आपको जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाती है, आपको उठने बैठने में परेशानी होने लगती है, आपकी उंगलियों में सूजन आ सकती है, जोड़ों में गांठ बनने की शिकायत हो सकती है। इसके अलावा पैरों और हाथों की उंगलियों में चुभन वाला दर्द होता है जो कई बार असहनीय हो जाता है और थोड़ा काम करने में आपको बहुत ज्यादा थकान लग सकती है। अगर आपको body में ऐसे कुछ संकेत नजर आते हैं तो ये आपके शरीर में uric acid बनने की वजह से हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए आप अपनी diet में कुछ चीजों को शामिल करें जो आपके लिए बढ़ते uric acid को कम करने में मदद करेंगे, जिसमें आप फाइबर से भरपूर चीजें खा सकते हैं। diet में उन चीजों को शामिल करें जिनमें फाइबर हो, जिसमें आप सूखे मेवे, गेहूं का आटा, मटर, ओट्स, रेशे वाली सब्जियां, ब्राउन ब्रेड, दालें, बीन्स, एवोकाडो, नाशपाती और साबुत अनाज का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा सेब का सिरका भी प्रयोग में लाया जा सकता है। सेब का सिरका uric acid को कम करने में मदद करता है। साथ ही ये ब्लड के पीएच वॉल्यूम को शरीर में बढ़ाकर uric acid को कम करता है। सेब के सिरके में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर में uric acid के संतुलन को बनाए रखते हैं। इसके लिए इसको diet में जरूर शामिल करें। अपने रोजाना के आहार में प्याज को जरूर शामिल करें। प्याज का सेवन आपके शरीर में uric acid को बढ़ने से रोकता है और ये शरीर में पहले से बढ़े हुए uric acid की मात्रा को भी कम करने में मदद करता है। इसके अलावा सेब का सिरका भी प्रयोग में लाया जा सकता है। सेब का सिरका uric acid को कम करने में मदद करता है। साथ ही ये ब्लड के पीएच वॉल्यूम को शरीर में बढ़ाकर uric acid को कम करता है। सेब के सिरके में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर में एसिड का संतुलन बनाए रखते हैं। इसके अलावा आप अपनी diet में विटामिन सी जरूर लें, जिसमें आप आंवला, अमरूद, बेर, नारंगी, अंगूर, कीवी, स्ट्रॉबेरी, नींबू, गोभी, ब्रोकली, टमाटर, हरा मटर जैसी चीजों को अपने आहार में शामिल करें। ये सभी आहार आपके शरीर में uric acid को कम करते हैं, साथ ही आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। अपने आहार में छोटी इलायची के सेवन से भी uric acid को कम करने में मदद मिलती है। छोटी इलायची को आप यूं तो खा ही सकते हैं, अगर चाहें तो इसके दानों को निकालकर पीसकर पानी में मिलाकर पी भी सकते हैं। इससे uric acid तो कम होगा ही, साथ ही कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होगा, जिससे आपको kidney और हार्ट दोनों की समस्या में राहत मिलती है। इसके अलावा uric acid को अगर आप अपने शरीर में कम करना चाहते हैं तो आप कुछ और बदलावों को अपनी diet और लाइफ में जगह दें। किसी तरह की कोल्ड ड्रिंक्स का सेवन न करें। फास्ट फूड और फ्रोजन फूड से दूरी बनाकर रखें। बियर, वाइन का सेवन न करें। दही का सेवन न करें। अचार ना खाएं। पेस्ट्रीज, कुकीज से दूर रहें और स्मोकिंग ना करें। इसके अलावा आप अपने जीवन में कुछ बातों को अपनाएं जिनकी kidney स्वस्थ है और वो अपनी kidney को हमेशा स्वस्थ रखना चाहते हैं तो वो अपने आहार में बदलाव करें, साथ ही अपनी दिनचर्या में भी बदलाव करें। इसके लिए आप रोजाना व्यायाम करें और साथ ही अपने जीवन में आयुर्वेदिक चीजों को शामिल करें। अगर आप अपने जीवन में आयुर्वेद को शामिल करते हैं तो इससे आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव आएगा जो आपके शरीर को स्वस्थ रखने में आपकी मदद करेगा। अगर आप या आपका कोई अपना kidney की समस्या से परेशान है तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा आपको पूरी तरह प्राकृतिक इलाज देता है जिसका आपके शरीर पर कोई बुरा प्रभाव नहीं होता और आप डायलिसिस और kidney ट्रांसप्लांट की तकलीफों से दूर रहते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।